तो नमस्चीव आएदोस्तो 22 जनवरी के दिन जो है स्री राम मंदिर की पुजा करते हैं वो पूजा करें उसके बाद जो है जैसके मैंने बताया राम लला आ रहे हैं तो इनकी खुशी में आपको क्या करना है क्रीर मनाना बना सकते हैं तो खेर बना और उसमें जो केसर के दाने डाल सकते हैं अर máximeva कि ढाल सकते हैं और तुल्सी के पत्र बीडाल सकते और भगवान का भोग लगाएं, यह सोच कर कि राम लाला इसका मतलब सेवन कर रहे हैं, अगर यह काम आप प्रतिष्टा हो रही है उस टाइम करें तो अति उत्ता में, क्योंकि उस समय ब्रह्मान में बहुत ज्यादा उर्जा होगी और श्री राम उस समय मौजूद होंगे, और आनमान जी भी मौजूद होगे, उसके बाद आपको क्या करना है, उनकी आर्ति गानी है, और बाद में आप दीपक जलाएं, रातरी के समय, आपको ऐसे नहीं जलाना है, चावल की डेरी पर जलाना है, पूरे घर में आपको दीपावली बनानी साम के समय, क्योंकि दीप जलाएं वहां पर, क्योंकि सारे कहा जाता है, इनमें लचमी जी का निवास होता और विष्णु भगवान का मतलब रूप माने गए है इसलिए इनकी पूजा भी करें, इसके साथ पूरे घर में कपूर और लॉंग को जलाएं, इससे क्या नेगेटिव एनरजी दूर होती ह और आपको कोई भी मंत राता है नहुआन का, वो आप जबें परेम से, और लड़ू लियाएं आप अजार से, अब होग लगाएं लड़ू और केला, छोटी-छोटे बटुक को स्री राम समझ कर उनको खिला दें, अगर बंदर मिल याएं आपको तो अती उत्तना में, गु यह वस्त्र आप भगवान को अर्मढक रणने के बाद किसी गरीब को दान कर सकते, किसी ब्राममन कोौ धान कर सकते ब mens स्वेहें हां घर के मंदिर में फी चरां सकते हैं, और स्वेल से साम तक जलता रहें अब आपको पाट क्या करना है स्री राम रक्षा श्रोत का पाट कर सकते हैं, बाल कांड का पाट जरूर करें, क्योंकि राम लला बाल रूप में है, हनमान चालीसा पड़ें, बाल कांड का पाट करना है, और अगर आपको इतना टाइम नहीं है, तो स्री राम रक्षा श्रोत क करनी ही करनी है ओम हनु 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 करके तो तज़ोरी में रखें वहां पर हनमान जी का थोड़ा स सिंदू लेकर मासीता के चणनों में लगा दिया आपने यह इतना अधूत उपाय हैं और माता के चड़नों में लगाने के बाद अपने अप माते पर तिलक करें तो और भी उत्तम परणाम देखने को मिलेंगे अगर किसी की साधी में दिक्कते आ रहे हैं तो इस दिन जो सुबा सुबा केसर के पानी से हल्दी से पानी से नहाएं और जो हल्दी की गाट भगवान को चढ़ाई है न वो भी अपनी जेब में रखना चालू कर दें दोस्तों इतना अदूद उपाय है कि आपकी शादी के जल्दी योग बनेंगे बच्चे का पढ़ाई में मन नहीं लगता है तो तुसी पत्र भगवान को चढ़ा कर उसमें केसर के थोड़े से दाने चढ़ा कर आपको हल्दी की गाटे चढ़ानी है उसके बाद इस हल्दी को गाट को बच्चे से कहें कि वो अपने पास रखने चालू करते हैं इससे बच्चे का पढ़ाई में मन लगेगा मोरपंक को भी आप बच्चे के पास रखा सकते हैं तो दोस्तों उपाय अनेक हैं आप सुर्दा भक्ती विश्वायस के साथ जो भी उपाय करेंगे उसकी उत्तम पढ़नाम देखने को मिलेंगे और आपको जो है जो सीराम अश्टक का पाट होता है वो भी आप कर सकते हैं कुल मिला के आपको जो भी सुबदा देखें जो भी आप पढ़ सकते हैं वो पढ़ें यह को जरूरी नहीं आप पूरा रामचरित मानस पढ़ने आप जो भी चौपाईयां आती है क्याते हैं मन जितना है आपका है उतने इसाब से आप सांती से पाट करें पंचा मियत का आप सेख भी भगवान को कराएं उस पंचा मियत को आप चोटे बठकों में बाट दें चोटे बच्चों को बाटेंगे तो अती उत्तम पढ़नाम देखने को मिलेंगे क्योंकि यह जो है राम लला की पृत्मा होने जारी राम लला मतलब बच्चे बाल रूप में है ना बाल रूप को समझ करा बच्चों कुछ भी दें टौफी दें लड्डू दें वह आप किस तरदा आप कुछ भी दें गाय की सेवा करें यह जितने भी सत्करम हो सकते हैं आप इस दिन करें तो कि इस समय जो है उर्जा बहुत जादा होगी आप जो भी काम करेंगे आपको तरण परणाम देखने को मिलेंगे तो दोस्तों यह काम आप राम पिर्तिष्टा जिसने नोने जारी मंदिर की उस दिन जरूर करें और आपको एक जंडा जरूर लाना है जिसमें हनमान जी और राम जी की कोई भी भोटू बनी हो राम सीता परिवार बना हो और जंडा जब मूरत हो रहा हो उस टाइम आप जो है अपने छत पर लगा दें दोस्तों सारे घर की नेगेटिव एनरजी आपकी दूर हो जाएगी तो यह आप करें आपको बहुत-बहुत बढ़ाई तो दोस्तों आज का वीडियो में ही समाथ करकी पसंद आए तो लाइक करें दूसरों को शेर करें और कमेट्स में नमस्षी बाद जरूर लेकें बहुत-बहुत धन्यवाद